Hello students, welcome to our channel. Hope you are doing well. So guys, we are going to study today surveying. Survey का civil engineering में क्या रोल होता है, किस तरीके से कितना इंपॉर्टेंट सर्वे होता है, अपन उन सभी चीज़ों के बारे में इस सब्जेक्ट में पढ़ने वाले हैं। उससे पहले I would like to introduce the contents which are going to be covered in this videos. Okay, so first chapter we will study today fundamentals of surveying. ठीक है, ये सभी चैप्टर्स अपन वन बाय वन एक एक करके पढ़ेंगे। उससे पहले अपन सबके बारे में जान लेते हैं। फंडामेंटल्स ऑफ Surveying के बारे में आज अपन फर्स्ट लेक्चर है सर्वे का, उसके बारे में पढ़ेंगे। इसमें अपन देखेंगे कि Survey के बेसिकली फंडामेंटल कॉन्सेप्ट क्या होते हैं, क्या होता है सर्वे और कितने तरीके का सर्वे होता है और क्या क्या सर्वे के प्रिंसिपल होते हैं। उसके बाद सेकंड चैप्टर में अपन पढ़ेंगे linear measurement. Third chapter will be compass surveying. Fourth chapter will be traversing. The fifth chapter will be plane table surveying. Sixth chapter will be levelling. Seventh chapter will be contours. Eighth chapter will be measurement of area and volume. Ninth chapter will be curves और tenth chapter will be theodolite. तो ये सभी दस के दस चैप्टर जो अपन पढ़ने वाले हैं इस सर्वे में पढ़ेंगे। ठीक है, और जो लेवल ऑफ स्टडी रहेगा वो आपका A N, J E N, किसी भी तरह कोई भी एग्जाम हो वो इन सब चीज़ों में कवर होएगा। उसके बाद अपन साथ ही साथ कोशिश करेंगे, इसके बाद में सर्वे कंप्लीट होने के बाद में अपन कोशिश करेंगे कि जितने भी इंपॉर्टेंट एम सी क्यूज जो लास्ट टेन ईयर्स में किसी भी एग्जाम्स में आए हो, भले SSC JE में आए हो, राजस्थान JE में आए हो, वो सभी चीज़ें अपन भले ई एस के क्वेश्चन हो, गेट के क्वेश्चन हो, वो सब भी अपन वन बाय वन करके सॉल्व करेंगे। So now let's start the session. First one है कि फंडामेंटल्स ऑफ Surveying. सो दोस्तों, surveying is an art of determining relative position of points on below and above the earth surface, entering it graphically and numerically. ठीक है, अब बेसिकली सर्वे क्या है दोस्तों, ये तो थी डेफिनेशन, अब आप समझ लीजिए सर्वे क्या है कि किसी भी पॉइंट की लोकेशन आपको निकालनी हो। ठीक है, सर्वे क्या है, किसी भी पॉइंट की लोकेशन आपको निकालनी हो, वो भले ही अर्थ के अबव हो या बिलो हो। मान लीजिए अगर इस तरीके की आपकी अर्थ है, ठीक है, अगर इस तरीके की आपकी अर्थ है तो अर्थ पे तो बहुत सारी चीज़ें हैं, इस तरीके से यहाँ पे पहाड़ भी होंगे, हो सकता है कहीं ना कहीं इस तरीके से डिप्रेशन भी होगा। तो अगर आपको मान लो पहाड़ पर पॉइंट टी हो, ठीक है, और डिप्रेशन मान लो पॉइंट जेड हो, ठीक है, अगर आपको टी की लोकेशन निकालनी है या आपको जेड की लोकेशन निकालनी है तो वो आप किसकी मदद से निकाल सकते हो, सर्वे की मदद से आप निकाल सकते हो। ठीक है, मान लीजिए कोई सिटी है जहाँ पर अलग अलग तरीके के पॉइंट है, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, ये पॉइंट सी मान लीजिए, ये पॉइंट डी मान लीजिए, ये पॉइंट ई हो गया आपका और ये पॉइंट एफ हो गया। तो अगर अलग अलग तरीके के पॉइंटों के आपको मान लो बी ए से कितना दूर है, ठीक है, सी से डी कितना दूर है, या एफ से डी, एफ से डी कितना दूर है, अगर आपको इस तरीके की पॉइंट्स की कोई भी लोकेशन निकालनी हो तो you can determine the location of points with the help of survey. तो बेसिकली सर्वे क्या हो गया, आपको भले ज़मीन के ऊपर कोई पॉइंट हो या ज़मीन के नीचे कोई पॉइंट हो, अगर उसकी लोकेशन आपको डिटरमाइन करनी हो तो वो आपका तो आप सर्वे की मदद से करते हैं, ठीक है। और एक और चीज़ इसमें कहा है कि entering it graphically and numerically. अब मैं बता दूँ कैसे कि मान लो कोई पॉइंट है ए, ठीक है, और कोई पॉइंट है बी, तो ए से लेकर के बी तक की क्या डिस्टेंस है, मान लो सौ मीटर की डिस्टेंस है, तो ये इसको आप ग्राफिकली भी रिप्रेजेंट कर सकते हो कि ए से बी की डिस्टेंस क्या है, सौ मीटर है। इसको आप न्यूमेरिकली भी बता सकते हो कि A to B distance is hundred metre. तो आप सर्वे को किसी भी तरीके से रिप्रेजेंट करते हो, कर सकते हो। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है पूरी तरीके से कि आपको किस तरीके से कन्वीनियंट है। अगर आपको न्यूमेरिकली शो करना है तो आप न्यूमेरिकली शो कर सकते हो, अगर आपको ग्राफिकली शो करना है तो आप उसको ग्राफिकली शो कर सकते हो। पर बेसिकली सर्वे क्या है कि किसी भी पॉइंट को डिटरमाइन करना और उसके आसपास की, जैसे सर्वे के बारे में, जैसे सर्वे आप जिस चीज़ को एज ए civil से मत जोड़ो, सर्वे आपने वैसे भी बहुत बार सुना होगा कि बेसिकली सर्वे क्या है कि वहाँ इकोनॉमिक सर्वे हुआ, वहाँ पॉपुलेशन सर्वे चल रहा है, वो एक सर्वे में एक डेटा आया है कि कितने प्रतिशत भारतीय इंटरनेट पर टाइम स्पेंड करने लगे। तो ये सर्वे वर्ड ही ऐसा है, सर्वे वर्ड बेसिकली आपको जानकारी देता है आपके आसपास की सराउंडिंग की। अगर civil में अपन सर्वे की बात करें तो civil में सर्वे होता है कि आपके पॉइंट्स की लोकेशन निकालना, ठीक है, वो आप किसी भी तरीके से निकाल सकते हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट इज की ऑब्जेक्टिव ऑफ Surveying क्या है। ऑब्जेक्टिव ऑफ Surveying मतलब कि आप सर्वे क्यों कर रहे हो, आप उसका ऑब्जेक्ट क्या है। तो उसका फर्स्ट पॉइंट क्या है कि to determine the relative position of point. Same मैंने आपको बताया कि मान लीजिए ये कोई पॉइंट ए है, ये कोई पॉइंट बी है, ए से बी कितना दूर दूर है, सिक्सटी मीटर दूर है या हंड्रेड मीटर दूर है, तो आपने बी की पोजीशन निकाली ए के रेस्पेक्ट में, that is a relative position, ठीक है। आपने बी की लोकेशन निकाली ए के रेस्पेक्ट में, ठीक है, तो वो हो गया relative position of the point. Second हो गया दोस्तों कि टू ले आउट और mark out propose structure on the ground. आप किसी भी ग्राउंड पर कोई स्ट्रक्चर प्रपोज है, उसको अगर आप लेआउट कर रहे हो या मार्कआउट कर रहे हो तो उसको तो उसके लिए भी सर्वे किया जाता है। कैसे किया जाता है अभी मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए मान लीजिए ये कोई लैंड है, ठीक है, इतनी बड़ी कैसी भी लैंड हो सकती है, ऐसा तो नहीं कि लैंड जरूरी थोड़ी कि स्क्वायर होगी, रेक्टेंगुलर होगी, किसी भी तरीके की लैंड हो सकती है। अब आपको इतने एरिया में तो बनाना है बिल्डिंग, एक एक अपार्टमेंट बनाना है मान लो, और इतने एरिया में आपको बनाना है पार्क, ठीक है, इतने एरिया में तो हो गई बिल्डिंग, इतने एरिया में हो गई पार्क, इतने एरिया में हो गया आपका जिम मान लीजिए, और ये जो एरिया बचा है आपका इतने एरिया में हो गया आपका प्लेग्राउंड, ठीक है। अब आपको किसी भी तरीके का कोई भी स्ट्रक्चर अगर आप खड़ा करना है तो आपको सर्वे करना पड़ेगा। लेआउट करने के लिए आपको क्या बताना पड़ेगा, सबसे पहले तो आपको इसकी बाउंड्री फाइनल करनी पड़ेगी, ये वाली, ये वाली जो बाउंड्री है, ये वाली आपने बाउंड्री फाइनल करी। उसके बाद आपने बताया कि यहाँ से यहाँ तक में तो बनेगा आपकी बिल्डिंग, यहाँ से इसको मैं दूसरा कलर ले लेता हूँ, इसको रेड ले लेते हैं, ठीक है।
कि यहाँ से यहाँ से यहाँ तक में तो बनेगी आपकी बिल्डिंग, यहाँ से यहाँ तक में बनेगा आपका पार्क, और प्ले ग्राउंड की जो बिल्डिंग होगी वो कुछ इस तरीके से होगी, और जो जिम की जो जिम का जो एरिया होगा वो कुछ इस तरीके से यहाँ पर होगा। तो एक तरीके से क्या किया आपने, एक लेआउट प्रेजेंट किया है कि किस ग्राउंड पर क्या बनेगा और कहाँ कहाँ बनेगा और कैसे कैसे बनेगा। प्लस अगर आपको डिस्टेंस चाहिए होगी, अगर आपको डिस्टेंस चाहिए होगी तो वो भी आप निकाल सकते हो कि मान लो यहाँ किसी का घर है, इस मान लो ये कोई अपार्टमेंट है, इसमें से यहाँ किसी का घर है, मान लो शर्मा जी का घर, तो शर्मा जी के घर से जिम कितना दूर है, ये डिस्टेंस आपको निकालनी है। समझ आ गया? यही Survey है कि आपने रिलेटिव पोजीशन निकाल ली, ठीक है। उसके बाद आ गया to measure the relative quantities like area and volume. इसमें आप की जो रिलेटिव क्वांटिटीज है like area and volume, से फॉर एग्जांपल मान लीजिए ये कोई लैंड है इस तरीके की, हम्म, ऐसी कोई लैंड है, ठीक है। अब मान लीजिए इस पर आपको रोड बनानी है, ठीक है, तो रोड तो ऐसे ऐसे जाएगी नहीं, एंडुलेशन होती हुई, रोड तो ऐसे सीधी जाएगी एकदम, या रोड जो जाएगी, रोड तो बेसिकली आपकी हम्म ऐसी कोई लैंड है तो रोड तो आपकी ऐसी जाएगी, एकदम सीधी जाएगी। तो अब मान लीजिए यहाँ पर तो जो यहाँ पर ग्राउंड लेवल है और एक ग्राउंड लेवल इधर है, फिर एक ग्राउंड लेवल इधर है, फिर एक ग्राउंड लेवल इधर है, ठीक है। तो अब यहाँ पर रोड जाएगी तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगी, यहाँ आपको करनी पड़ेगी कटिंग, और यहाँ इधर डिप्रेशन है तो यहाँ आपको क्या करना पड़ेगी, यहाँ आपको करनी पड़ेगी फीलिंग। तो जब आपको मिट्टी भरनी है, यहाँ मिट्टी काटनी है, तो एरिया और वॉल्यूम भी आपको निकालना पड़ेगा कि कितने एरिया में कटिंग होगी इस तरीके से, और कितने में आपकी, कितने में फिलिंग होगी और कितने में कटिंग होगी। तो ये बेसिकली Survey की हेल्प से आप एरिया और वॉल्यूम भी निकाल सकते हो। समझ आएगा? अपन देखते हैं ना कई बार कि यहाँ कटिंग आनी है, फिलिंग होनी, तो वो कैसा होता है, वो इसी वजह से होता है कि यहाँ के आपने लेवल निकाल लिए, यहाँ का लेवल निकाल लिया, टोटल एरिया निकाल लिया, आपने कितना डेप्थ आ रहा है उस हिसाब से आपने कटिंग और वॉल्यूम आपका आ गया, ठीक है। और इसके लिए आप ऑटोकैड सॉफ्टवेयर भी यूज़ कर सकते हो। ऑटोकैड में सीधे से इसके पूरा लेआउट आ जाता है और इस पूरे का वॉल्यूम क्या है और इस पूरे का वॉल्यूम क्या है, कटिंग और फिलिंग आ जाती है। उसको और थोड़ा अगर आपको डीप में समझना है तो समझो कि यहाँ पर आपकी कटिंग है तो जो आपकी यहाँ पर कटिंग है वही आपकी फिलिंग हो जाएगी। अगर लीड बहुत ज़्यादा नहीं है, अगर लीड ज़्यादा होगी नहीं तो जो अब मिट्टी आपने यहाँ कटिंग करी है वही आपकी यहाँ पर फिलिंग हो जाएगी।
समझ आ गया? तो ये आपका सर्वे का एक पार्ट हो। आगे अगर अपन अभी कटिंग फिलिंग में जाएंगे तो वो बहुत बड़ा अपने आप में एक बहुत बड़ी स्टडी है, ठीक है। तो ये आपका कटिंग फिलिंग का पार्ट हो गया, या आपका एरिया वॉल्यूम का पार्ट हो गया। तो ये basically this is the basic objective of surveying. और भी बहुत ऑब्जेक्ट्स हैं, जो ऑब्जेक्टिव्स हैं, अभी अपन कंटूरिंग वगैरह पढ़ेंगे, वो सब चीज़ें पढ़ेंगे, तो उसमें भी that is also part of survey. फिर आता है कि आप न्यूमेरिकली कैसे रिप्रेजेंट कर रहे हो, ग्राफिकली कैसे रिप्रेजेंट कर रहे हो, वो मैंने आपको बता ही दिया था, ठीक है। देखो न्यूमेरिकली हो गया कि A B is equal to two sixty kilometre, मैंने आपको बताया था कि ए से कोई ए से कोई बी के डिस्टेंस है, और अगर उसकी डिस्टेंस है टू सिक्सटी किलोमीटर, तो आपने न्यूमेरिकली कैसे रिप्रेजेंट किया कि A B is equal to two sixty kilometre. अगर आप इसको ग्राफिकली रिप्रेजेंट करना चाहते हो तो A B is equal to two sixty kilometre. तो ये एक सिंपल चीज़ हो गई। अब मेन चीज़ क्या है कि ज-, जहाँ से मैक्सिमम क्वेश्चंस बनने के चांसेस रहते हैं कि generally graphical representation is done in the form of. Graphical representation आप कैसे करते हो, जैसे मान लो कि एक स-, हम्म, ठीक है, मान लो सौ बाई सौ का एक घर है, समझ आ रहा है, सौ बाई सौ का एक आपका घर है। अब आप ऐसा है कि सौ बाई सौ का आपकी कोई बिल्डिंग है, कोई ज़मीन है मान लो सौ बाई सौ की, तो उसका सौ बाई सौ ऐसा तो नहीं कि आप पेपर में भी सौ मीटर लिख दोगे उसकी डायमेंशन, आप ऐसा तो लिख नहीं पाओगे क्योंकि पेपर तो एक फिक्स होता है, या तो आप ए जीरो यूज़ करोगे, आप ए वन यूज़ करोगे, या ए टू यूज़ करोगे, या आप कहीं ए फोर यूज़ करोगे। तो भाई पेपर की डायमेंशन तो फिक्स है, वो आप यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। तो अब सौ बाई सौ की जो आपकी ज़मीन है उसको आपको मैप में शो करना है कि किस तरीके से हम लोग इसे यूज़ कर सकते हैं। एक मिनट, ये बहुत धीरे धीरे डिलीट होता है, ठीक है, इसको रहने देते हैं ऐसे ही, ठीक है। ये सौ बाई सौ का। अब अगर आप चाहते हो कि आपको पेपर में शो करना है, ठीक है, मैप में प्लान इसमें शो करना है, तो आप लिख दोगे कि x centimetre is equal to सौ मीटर, पर दस सेंटीमीटर, इसका मतलब क्या हुआ कि दस सेंटीमीटर is equal to एक सेंटीमीटर is equal to आपने सौ मीटर यहाँ पे लिख दिया, तो दस सेंटीमीटर is equal to आपका क्या हो जाएगा, हज़ार मीटर। तो मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि जो ग्राउंड में जो डिस्टेंस है वो सौ मीटर है, ठीक है, पर आप पेपर में शो कर रहे हो सौ मीटर को एक सेंटीमीटर से। समझ आ रही है चीज़, ठीक है। अब क्या होगा कि ये तो हो गई आपकी प्लान, इसकी मैप की चीज़, ठीक है, या प्लान की चीज़। देखो स्मॉल स्केल और लार्ज स्केल, ये दो चीज़ें यहाँ पर दे रखी है। स्मॉल स्केल और लार्ज स्केल में बहुत बेसिक डिफरेंस होता है। कई लोग इसको लेकर के कंफ्यूज रहते हैं, पर आपको कंफ्यूज नहीं होना। स्केल क्या होता है कि वन अपॉन डिनोमिनेटर में जो भी कुछ हो, वन अपॉन डिनोमिनेटर में जो भी कुछ हो, तो जितना ज़्यादा डिनोमिनेटर बड़ा होगा उतना ही ज़्यादा स्केल जो है आपका छोटा होगा। ये चीज़ आप हमेशा याद रखना। जितना ज़्यादा आपका डिनोमिनेटर, मतलब अंश और हर शायद बोलते हैं, तो जितना ज़्यादा आपका हर या डिनोमिनेटर बड़ा होगा उतना ही छोटा आपका स्केल होगा, और जितना कम डिनोमिनेटर होगा उतना ही बड़ा आपका स्केल होगा। कैसे, अब मैं बताता हूँ आपको। आपने यहाँ एक सेंटीमीटर is equals to सौ मीटर लिखा, इसका मतलब आप इसको कैसे लिख सकते हो, एक सेंटीमीटर is equals to सौ मीटर। अब आप इसको सेंटीमीटर में बदलोगे तो इंटू सौ और कर दोगे, तो इसका मतलब ये क्या हुआ कि this is one upon ten thousand, ठीक है। तो एक स्केल तो हो गया ये आपका, मैं आपको ढंग से बता देता हूँ, ठीक है। एक स्केल तो क्या हो गया वन अपॉन आपका टेन थाउजेंड। एक स्केल हो गया, मान लो मैप है, मान लो कोई कंट्री का मैप है, तो कंट्री के मैप में तो सौ मीटर वाले डायमेंशन तो आएगी नहीं, कंट्री के मैप तो किलोमीटर्स में ऐसे में चलती है। तो उसमें आपने क्या लिख दिया, उसमें आपने लिख दिया एक सेंटीमीटर is equals to एक किलोमीटर, ठीक है। तो इसको कैसे लिखोगे आप, वन अपॉन, सबसे पहले तो किलोमीटर है, ठीक है, एक किलोमीटर को आप सबसे पहले मीटर में बदलोगे, इंटू दस की पावर तीन, इंटू मीटर को सेंटीमीटर में बदला तो टेन टू पावर टू, तो ये कितना हो गया one upon ten to power five. तो डिनोमिनेटर किसका बड़ा है, डिनोमिनेटर इसका बड़ा है। डिनोमिनेटर अगर इसका बड़ा है तो स्केल किसका छोटा होगा, स्केल इसका छोटा होगा। और अगर इसका डिनोमिनेटर छोटा है, देखो अगर डिनोमिनेटर छोटा हुआ तो आपका इसका स्केल बड़ा हो गया, तो स्केल बड़ा हुआ इसका मतलब अपन जब प्लान बनाते हैं, मान लो किसी बिल्डिंग का प्लान बनाना है, तो उसमें जो होता है स्केल बड़ा यूज होता है। पर मैप तो जैसा अपन किसी कंट्री का मैप बना रहे हैं, किसी स्टेट सिटी का स्टेट का मैप बना रहे हैं, तो उसमें जो स्केल होता है वो छोटा होता है क्योंकि उसका डिनोमिनेटर बड़ा होता है। समझ आई चीज़ें कि अगर डिनोमिनेटर आपका बड़ा होगा तो स्केल छोटा होगा, और अगर डिनोमिनेटर छोटा होगा तो आपका स्केल बड़ा होगा। तो इसलिए ये लिखा है मैंने कि प्लान तो अपन जैसे बना रहे हैं, भाई एक बिल्डिंग काट रहे हैं या एक बिल्डिंग काट रहे हैं, मतलब एक कॉलोनी काट रहे हैं, तो उसका प्लान बना रहे हैं, तो उसमें जो है लार्ज स्केल होता है, पर मैप में छोटा स्केल होता है, क्योंकि जो मैप वर्ड अपने आप में कितना बड़ा है कि आप इसका मैप बना रहे हो, मैप बना रहे हो मतलब कि आप कोई कंट्री का मैप बना रहे हो, आप कोई सिटी का मैप बना रहे हो, आप कोई स्टेट का मैप बना रहे हो, तो वहाँ एरिया ज़्यादा होता है, एरिया ज़्यादा होता है तो जो आप अज्यूम करते हो one centimetre is equal to वन किलोमीटर, वो भी अपने आप में बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ये मैंने बता दिया आपको स्मॉल स्केल कब होगा, लार्ज स्केल कब होगा। इसको आप एक बार और समझ लो, स्मॉल स्केल के लिए इस तरीके से समझ लो, स्मॉल और लार्ज, इधर लिख दो आप डिनोमिनेटर, ठीक है। स्मॉल स्केल कब होगा, जब डिनोमिनेटर ज़्यादा होगा, लार्ज स्केल कब होगा, जब डिनोमिनेटर कम होगा। ये हो गया एक समझने का तरीका। नेक्स्ट अपन चलते हैं मेथड्स ऑफ प्रेजेंटिंग मेजरमेंट। इसमें अब है कि आप मेजरमेंट को कैसे प्रेजेंट कर सकते हैं, इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं कि vertical distance on the plan और map can be shown with the help of contours of spot level. एक आपका जो मैप होता है, मतलब पर्टिकुलर एरिया है, उसका आपने क्या क्या स्पॉट लेवल और क्या क्या कंटूर्स लिए हैं, उसकी हेल्प से आप ये वर्टिकल डिस्टेंसेस शो कर सकते हैं, मतलब बेसिकली लेवल शो कर सकते हैं ज़मीन का। Contours are imaginary line joining points of equal elevation on the earth surface, ये तो सबको पता ही है। इसके अलावा अपन जब कंटूर्स का टॉपिक अलग से पढ़ेंगे तब अपन इसको और देख लेंगे। Spot levels are reduced level और हाइट ऑफ इंडिविजुअल पॉइंट्स और कंटूर गिव्स बेटर। अब देखो क्या होता है कि मान लीजिए ये कोई ज़मीन है, इस इस तरीके से कोई ज़मीन है, ठीक है, ये कोई ज़मीन है। अब इसका जो लेवल होगा मान लो वो ए है, इसका लेवल बी हो गया, इसका लेवल सी हो गया, इस वाले पॉइंट का लेवल डी हो गया, ठीक है, इसका लेवल मान लो ई है। अब ऐसा तो होगा नहीं कि ए और बी इक्वल होंगे या सी बी और सी इक्वल होंगे, ठीक है। तो हो सकता है कि जो ए का लेवल हो वो सबसे मेरे को डाउन लग रहा है, ए के लेवल आप देख लो, आई थिंक सबसे डाउन है, ए का लेवल सबसे डाउन हुआ आपका, तो हो सकता है कि ए का लेवल हो 90 metre with respect to M S L. Upon M S L के रेस्पेक्ट में ही अपन लेवल लेते हैं, ये तो आपको पता ही होगा, ठीक है। उसके बाद अपन बात करते हैं बी का लेवल, तो बी के लेवल से ऐसा लाइन खींचो तो बी और सी का लेवल ऑलमोस्ट सेम है, ठीक है, बी और सी का लेवल ऑलमोस्ट सेम है, पर फिर भी सी का लेवल थोड़ा सा मुझे कम लग रहा है, तो हो सकता है कि बी का लेवल ए से तो ऊपर ही होगा, हो सकता है इसका बी का लेवल 99 मीटर हो और सी का लेवल हो 98 मीटर, ठीक है, समझ आ रहा है आप इसको ऐसा समझो। तो ये बेसिकली ये क्या हो गया आपके, ये आपके स्पॉट लेवल हो गए, ये आपके क्या हो गए, ये आपके स्पॉट लेवल हो गए। और जब आप ए बी सी को जब आप ऐसे शो करोगे, आप लेवल शो करोगे, तो कोई भी देख करके बता देगा कि ये जो लैंड है ये बहुत ही अनड्यूलेटेड लैंड है, मतलब यहाँ पर बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव है, ठीक है। That is called as topography. की टोपोग्राफी ऑफ लैंड कैसी है कि अगर आपकी टोपोग्राफी ऑफ लैंड अगर शॉर्ट इंटरवल पे आपके लेवल्स में बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ रहा है, इट मीन्स जो आपकी टोपोग्राफी वो अनड्यूलेटेड है। और अगर शॉर्ट इंटरवल पे या थोड़े और ज़्यादा इंटरवल पे आपके लेवल्स में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं आ रहा, तो आपकी जो टोपोग्राफी होगी वो ड्यूलेटेड होगी। समझ आ गया।
नेक्स्ट आ जाओ, बेसिक डेफिनेशन है यहाँ पर कुछ कि देखो शेप ऑफ अर्थ क्या होता है। वैसे, वैसे क्या होता है कि जो शेप ऑफ अर्थ होता है वो होता है ओबलेट स्पेरोइड, ठीक है, स्लाइटली फ्लैटन्ड एट पोल्स, ठीक है, तो पोल्स पर थोड़ी सी इस तरीके से फ्लैट हो गई, इसके बाद इलिप्टिकल हो गई और इसके बाद ऐसी हो गई, ठीक है। अब इसको देखना है एक बार कि यहाँ पर जो है थोड़ी सी ये फ्लैट हो गई, यहाँ पर फ्लैट हो गई, ये नॉर्थ पोल हो गया आपका, ये साउथ पोल हो गया। तो slightly flattened at pole and polar axis is forty five, forty three point five kilometre smaller than the equatorial axis. तो ये जो आपकी पोलर एक्सिस है ये हो गई आपकी इक्वेटोरियल एक्सिस, ठीक है। इसको आप थोड़ा और अलग कलर से समझ लो कि ये तो हो गई आपकी इक्वेटोरियल एक्सिस, ये हो गई आपकी पोलर एक्सिस। तो इसको आप ए बी मान लो और इसको आप सी डी मान लो। तो ये कह रहा है कि polar axis is 43.5 kilometre smaller than the equatorial axis, मतलब जो ए बी है वो लेस देन है किससे, सी डी से, मतलब सी डी बड़ी है, और कितने से, 43.5 किलोमीटर से। समझ आ गया कि ये वाली जो पोलर एक्सिस है ये आपकी इक्वेटोरियल एक्सिस से 43.5 किलोमीटर, अ, छोटी है, ठीक है। इक्वेटोरियल एक्सिस बड़ी हो गई और इसमें पोलर एक्सिस छोटी हो गई। फिर नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट हो गया आपका इलिप्सॉइड। इलिप्सॉइड क्या होता है कि equatorial section is highly elliptical in nature, कि ये भी माना गया है। पहली बात तो अपन ने टर्म दी शेप ऑफ अर्थ को ओबलेट स्पेरोइड हो गई, जिसमें से अपन ने बोला कि पोल पर जो श-, अ, अर्थ होती है वो फ्लैटन होती है और आपकी पोलर एक्सिस 43.5 किलोमीटर कम होती है इक्वेटोरियल से। उसके बाद इलिप्सॉइड आ गया कि इलिप्टो, कि equatorial section is slightly elliptical in nature, मतलब अपन ने ये जो सेक्शन बनाया था ये थोड़ा सा ये वाला जो पोर्शन है आपका ये इलिप्टिकल हो गया। उसके बाद इसने कहा ओवलोइड की southern hemisphere is slightly larger than the, कि ये आपका नॉर्थ हो गया, ये आपका साउथ हो गया, कि ये वाला जो पोर्शन है ये इस वाले पोर्शन से बड़ा होता है, ठीक है। थोड़ा दिख भी रहा है आपको कि अब ये पोर्शन देखो और ये पोर्शन देखो, तो ये जो सदर्न हेमिस्फीयर है that is slightly larger than the northern hemisphere, तो उसको अपन ने बोल दिया ओवेलोइड। तो आप अब क्या कह रहे हो, आप अर्थ को ओबलेट स्पेरोइड भी कह रहे हो, ठीक है, आप अर्थ को इलिप्सॉइड भी कह रहे हो, आप अर्थ को ओवेलोइड भी कह रहे हो। तो अपन ने देखा कि परफेक्टली कोई शेप नहीं है अर्थ की, अर्थ की परफेक्टली कोई शेप नहीं है, इसलिए अपन ने एक नया नाम दे दिया जियोइड। तो आपको ये आपसे पूछेगा कि अर्थ की शेप कैसे, then you can say it geoid, क्योंकि आप कह दोगे कि ये इक्वेटोरियल एक्सिस है वो स्लाइटली इलिप्टिकल है, ठीक है, सदर्न हेमिस्फीयर थोड़ा सा ज़्यादा फ्लैट है बजाय कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के। इसके अलावा आप कह दोगे कि जो पोलर एक्सिस की जो लेंथ है वो इक्वेटोरियल एक्सिस से 43.5 किलोमीटर छोटी है, ठीक है। उसके बाद on the basis in calculation the shape of earth is assumed to be spherical. थोड़ी सी, अ, कि कैलकुलेशन को इजी करने के लिए अपन जो शेप ऑफ अर्थ है उसको अपन स्फेरिकल अज्यूम कर लेते हैं, ठीक है।
फिर आता है आपका लेवल सरफेस। लेवल सरफेस कुछ नहीं है, level surface is a curved surface, surface parallel to earth surface, ठीक है। मतलब ये आपकी अर्थ हो गई, ये आपकी अर्थ हो गई। अर्थ सरफेस के पैरेलल जो सरफेस होती है उसको आपने लेवल सरफेस कह दिया। It is equidistance from the centre of the earth, every element on the level surface is perpendicular to the plumb line, ठीक है। उसके बाद आती है लेवल लाइन। लेवल लाइन कुछ नहीं, it is a line in the level surface. ये जो लाइन होती है बेसिकली आपकी कर्व्ड लाइन होती है। कोई पूछा आपसे लेवल लाइन क्या होती है, तो that is a curved line. उसके बाद आप आ जाओ हॉरिजॉन्टल प्लेन पे। हॉरिजॉन्टल प्लेन क्या है? It is a plane tangential to the earth surface at any point. ये जो आपका प्लेन, ये आपकी हो गई अर्थ सरफेस आपकी, ये आपकी हो गई लेवल सरफेस। तो इसके टेंजेंशियल जो प्लेन है आपका वो क्या कहलाएगा आपको? हॉरिजॉन्टल प्लेन कहलाएगा। And it is also normal to the plumb line, ठीक है भाई। जैसे ये आपकी अर्थ हो गई, क्या हुआ कि ये आपकी अर्थ हो गई इस तरीके से, ठीक है। इसके प्लम्ब कुछ इस तरीके से जाएगा। इसका जो प्लम्ब होता है, आप प्लम्ब समझते हो ना आप क्या होता है प्लम्ब? जो अपन जैसे कई बार आपने घरों में कंस्ट्रक्शन में देखा होगा कि मिस्त्री आता है और वो प्लम्ब वो लटकाता है कि हाँ भाई दीवार सीधी है कि नहीं, वो वाला प्लम्ब, ठीक है। तो इस प्लम्ब के तो नॉर्मल हो गया भाई, ये तो प्लम्ब लाइन तो ऐसे जा रही है और ये जो हॉरिजॉन्टल प्लेन जा रहा है वो ऐसे जा रहा है। तो हॉरिजॉन्टल प्लेन होता है नॉर्मल टू प्लम्ब लाइन होता है, और लेवल लाइन, और it is a plane tangential, इसके टेंजेंशियल ही तो है भी है, अर्थ के टेंजेंशियल हो गया जो प्लेन, तो वो आपका हॉरिजॉन्टल प्लेन हो गया। नेक्स्ट आ जाओ ग्रेट सर्किल। ग्रेट सर्किल कुछ भी नहीं है, it is an imaginary circle passing through the centre of the earth. मतलब, अ, अर्थ के सेंटर से जो पास कर रहा है सर्किल वो ग्रेट सर्किल हो गया। अब वो जो आपका इसमें कह रहा है कि जो ग्रेट सर्किल होता है, अ, that, uh, great circle divides earth into two equal parts, ठीक है। आपका जो ग्रेट सर्किल होता है उसने, उसने अर्थ को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है। वैसे मैं आपको बता दूँ कि कई पार्ट्स होते हैं अर्थ, कई सर्किल्स होते हैं जो अर्थ को पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है। उसके बाद आप, आप आ जाओ स्पेरिकल ट्रायंगल, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। स्पेरिकल ट्रायंगल आप देखोगे कि spherical triangle is triangle which is formed on the surface of sphere by intersection of three arcs of great circle. वो कौन कौन सी है देखो, आप, आपने क्या किया, एक अर्थ बना दी, अर्थ के बाद आपने एक आर्क ये मार दी, एक ये लगा दी और एक ये लगा दी, तो इन तीनों, ये तीनों ही कर्व लाइन एक कर्व्ड लाइन है, ठीक है। ये जो तीनों ही लाइन है एक कर्व्ड लाइन है, तो इसके बीच में ये जो ट्रायंगल बन रहा है, ठीक है, इसके बीच में ये जो ट्रायंगल बन रहा है, इसको आपने क्या कह दिया, स्पेरिकल ट्रायंगल कह दिया, ठीक है। ये जो आपका ट्रायंगल हो गया वो आपका स्पेरिकल ट्रायंगल हो गया, ठीक है। और इनके जो एंगल्स होते हैं उसको आपने क्या कह दिया, स्पेरिकल एंगल्स कह दिया, ठीक है। इतना ही होता है कि अर्थ के, अर्थ पे जो तीन एक्सिस होती है, इन तीन एक्सिस के इंटरसेक्शन से जो ट्रायंगल बना उसको आपने स्पेरिकल ट्रायंगल कह दिया, और इसके जो एंगल हो गया उसको आपने स्पेरिकल ट्रायंगल, उसको स्पेरिकल एंगल कह दिया। अब क्या कह रहा है ये स्पेरिकल ट्रायंगल के बारे में कि spherical triangle is that triangle which is formed on the surface of sphere by intersection of three arcs. अपन ने देख लिया ग्रेट सर्कल की जो तीन आर्क्स होती है। The arcs enclosing the spherical triangle are called as its sides. जो इसकी साइड होती है, ये वाली जो साइड हो गई, एक साइड ये हो गई, एक साइड ये हो गई, एक साइड ये हो गई। As its sides the angles in which three arcs intersect are called as the spherical angle की जिन पर ये तीनों आर्क इंटरसेक्ट करती है वो एंगल क्या हो गया आपका, स्पेरिकल एंगल हो गया। समझ आ गया कि जो आर्क एनक्लोज करती है स्पेरिकल ट्रायंगल को उसको साइड कह दिया, और जो एंगल होते हैं उसको आपने स्पेरिकल एंगल कह दिया, और स्पेरिकल ट्रायंगल क्या हो गया जो आपने इंटरसेक्शन ऑफ थ्री आर्क से बनाया ग्रेट सर्किल, मतलब ग्रेट सर्किल की तीन आर्क के इंटरसेक्शन से जो एंगल बना उसको आपने स्पेरिकल ट्रायंगल कह दिया, ठीक है। ये हो गया आपका स्पेरिकल ट्रायंगल। अब आप स्पेरिकल ट्रायंगल के बारे में पढ़ लो कि फर्स्ट अपन ने ये पढ़ चुके हैं कि formed on the surface of spherical triangle by intersection, arcs enclosing the spherical triangle called its side, और आपका स्पेरिकल एंगल कौन सा हो जाएगा कि the angles in which three arcs intersect are called as spherical angle. अब spherical angle is defined as the angle between tangents to the great circle drawn at the point of intersection. Spherical triangle क्या हो गया, angle between tangents to the great circle drawn at a point of intersection. और length of a side of a spherical triangle is defined as the angle subtended by that side at the center of the earth. जैसे मान लो इस एंगल से अपने एक ये साइड आ गई, एक साइड ये हो गई और एक साइड ये हो गई, तो वो जो एंगल, एंगल से जो, अ, सबटेंडेड हुई है, एंगल से जो लेंथ सबटेंडेड हुई है उसको आपने क्या कह दिया, लेंथ ऑफ ए साइड, ठीक है। एंगल से towards the centre of the earth जो भी लेंथ सबटेंड हुई उसको आपने क्या कह दिया, लेंथ ऑफ साइड, ठीक है। अब आता है properties of spherical triangle. Triangle ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, और किसी न किसी तरीके के, अ, सर्वे का अगर कहीं ना मतलब जहाँ भी पेपर होता है civil engineering में तो स्पेरिकल ट्रायंगल से आपके क्वेश्चन आ ही आ जाता है। इसकी आप प्रॉपर्टीज जरूर ध्यान से पढ़ लें। इसने कहा क्या, इसने कहा है कि length of a side of a spherical triangle should be less than one eighty equal, less than और इक्वल टू 180 डिग्री। मतलब आपका जो इस पर स्पेरिकल ट्राइंगल होगा उसकी जो साइड होगी उसकी जो लेंथ होगी वो 180 डिग्री से कम होनी चाहिए, ठीक है, हो गया, इसकी लेंथ शुड बी 180 डिग्री, एक एक करके अपन पढ़ लेते हैं। उसके बाद each angle of spherical triangle should be less than और इक्वल टू 180 डिग्री, मतलब जो ई, जो एंगल है उस एंगल, वो जो एंगल है वो भी आपका 180 डिग्री से कम होना चाहिए या इक्विवेलेंट होना चाहिए। उसके बाद आ गया कि sum of three spherical sides should be in between 0 to 360 degree, कि अगर आप जो स्पेरिकल साइड्स है, अब ध्यान देना जो स्पेरिकल साइड्स है वो उनका सम कितना होना चाहिए, 360 से इक्विवेलेंट, मतलब इक्वल और लेस देन टू 360। और फिर आता है सम ऑफ स्पेरिकल एंगल्स, अब आता है sum of spherical angle should be in range of 180 to, मान लो अगर कोई थीटा एंगल होगा 180 टू 540, तो sum of spherical angle should be in the range of 180 to 540 degree. अब देखो नॉर्मल ट्रायंगल होता है उसका तो सम क्या होता है 180 डिग्री होता है, पर यहाँ जो सम आ रहा है वो आ रहा है आपका one five forty degree. So it is a basic common difference, ठीक है। मतलब आपने कॉमन डिफरेंस वैसे पता लग गया कि स्पेरिकल ट्रायंगल और नॉर्मल ट्रायंगल में क्या डिफरेंस आ गया, कि नॉर्मल ट्रायंगल में जो डिफरेंस होता है एंगल्स का वो 180 डिग्री होता है, ठीक है, पर इसमें जो डिफरेंस है उसमें जो सम है total that should be less than और इक्वल टू 540 डिग्री, ठीक है। साइड्स आपने निकाल ली, sum of three spherical side that is 360 degree, और स्पेरिकल एंगल आपने निकाल लिया उसका रेंज कितना होना चाहिए 540 डिग्री होना चाहिए। अब ऐसा होता है कि amount by which sum of the angle of spherical triangle exceed by 180 degree, ठीक है, अगर किसी भी एंगल का जो सम है वो अगर 180 डिग्री से एक्सीड कर गया, अगर थीटा 180 डिग्री से एक्सीड कर गया तो उसको क्या कहोगे आप, स्पेरिकल एक्सेस। किसी भी एंगल का सम 180 डिग्री से एक्सटेंड कर गया तो उसको आप क्या कहोगे, spherical excess. Surface area of a spherical triangle should be less than 2 pi r square. Surface area कितना होना चाहिए, should be less than 2 pi r square, जहां आर क्या है आपका रेडियस ऑफ अर्थ हो गया। समझ आ गया, एक बार दोबारा समझ लो। सबसे पहले length of side it is 180 degree, each angle of spherical triangle should be less than 180 degree, हर एक एंगल 180 डिग्री से कम होना चाहिए। लेंथ जो है आपकी, length of a side of spherical triangle that should be, uh, less than और इक्वल टू 180 डिग्री। उसके बाद सम ऑफ थ्री साइड्स, आप तीनों साइड की अगर बात करोगे तो वो 0 टू 360 होना चाहिए। उसके अलावा सम ऑफ एंगल की अगर आप बात करोगे that should be 180 to 540, ठीक है। और अगर 180 से कोई बढ़ जाता है तो आप इसको स्पेरिकल एक्सेस कहोगे। और सरफेस एरिया की अगर अपन बात करोगे तो टू पाई आर स्क्वायर से कम होना चाहिए, जहाँ पर जो आर है आपका वो रेडियस ऑफ अर्थ है।
नेक्स्ट आ जाओ क्लासिफिकेशन ऑफ Surveying, ये इंपॉर्टेंट है इसमें, लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है बेसिकली वो मैं आपको बता दूंगा कि surveying can be classified into many types on the basis of instruments used, place of survey, purpose of survey etcetera. But mainly surveying is classified as plane surveying, geodetic surveying, ठीक है। प्लेन Surveying में क्या होता है कि अपन अर्थ जो कर्वेचर ऑफ अर्थ है वो कंसीडर नहीं करते हैं और जियोडेटिक में करते हैं, ठीक है। जो आपका प्लेन Surveying है उसमें, ए, उसका जो एरिया होता है उसका एरिया कम होता है और जो जियोडेटिक Surveying है उसमें एरिया ज़्यादा होता है। तो एरिया कितना ज़्यादा कितना कम होता है उसके लिए देखो कुछ बुक्स में क्या दे रखा है 250, कुछ बुक में 200 किलोमीटर स्क्वायर दे रखा है, कुछ बुक में 250 दे रखा है, तो वो सब आप भूल जाइए, ठीक है। इसकी जो एक्चुअल यूनिट होती है वो होती है, एक्चुअल जो फिगर होता है it is 195.5 kilometre square. अगर एरिया इससे कम है that will be part of plane surveying, अगर एरिया इससे ज़्यादा है that will be part of geodetic surveying, ठीक है। और ये जो वैल्यू डिसाइड करी है वो डिसाइड करी है इसने Survey ऑफ इंडिया ने, वो मैंने या तुमने डिसाइड नहीं करी है। This value has been decided by Survey of India. और जो इंडिया में जो Survey होता है वो इन्हीं के सब पैरामीटर्स पे होता है, जो कि Survey ऑफ इंडिया ही फाइनलाइज करता है, ठीक है। उसके बाद आ जाओ कि it is done for local surveys, it is done by Survey of India to establish control points which serves the purpose of reference point for local surveys. ये प्लेन ट्रिग्नोमेट्री होता है, स्फेरिकल ट्रिग्नोमेट्री होता है। अब मैं बताता हूँ आपको क्या होती है चीज़ प्लेन Surveying और जियोडेटिक Surveying में, कि क्या आप कर्वेचर ऑफ अर्थ को आप कैसे समझ रहे हो कैसे नहीं समझ रहे हैं, वो मैं आपको कोशिश करता हूँ समझाने की। कि मान लो ये हो गया आपका, इसको इस तरीके से नहीं, हाँ मान लीजिए ये हो गया आपका अर्थ सरफेस, ठीक है। वैसे तो अलग तरीके की होती है पर मैं एक जस्ट आपको एग्जांपल देके बता रहा हूँ। अब मान लीजिए यहाँ पर एक पॉइंट है बी, जहाँ पर अपन ने स्टाफ रखा हुआ है इस तरीके से, और यहाँ पॉइंट है ए, जहाँ पर, अ, अपन आपने ट्राइपॉड लगाया है, आपने ट्राइपॉड लगाया है और आप theodolite लेकर खड़े हो, ठीक है। और आपको बेसिकली यहाँ से यहाँ तक ए से बी तक की डिस्टेंस निकालनी है। आप क्या करोगे कि ए से बी तक की डिस्टेंस निकालने के लिए आप सीधा इस पर से मारोगे, ये परपेंडिकुलर लाइन जाएगी, तो ये परपेंडिकुलर लाइन आपने ए से बी तक में निकाल ली। अभी आपकी जो लाइन आई है वो कैसी लाइन आई है, आपकी जो लाइन आई है वो है स्ट्रेट लाइन, ठीक है, ध्यान देना। अभी जो आपकी ए से बी तक की जो लाइन आई है वो आई है स्ट्रेट लाइन। पर अगर आप कोशिश करो कि यहाँ तो डिस्टेंस क्या है बहुत कम है, तो आपकी लाइन स्ट्रेट आ गई। पर अगर मान लो कोई पॉइंट है बी डैश और कोई पॉइंट है ए डैश, यहाँ पर आप स्टाफ कैसे लगाओगे भाई, आपको तो परपेंडिकुलरली लगाना है ग्राउंड से, ग्राउंड से आपको तो परपेंडिकुलर लगाना है जैसे भी ग्राउंड होगा। और यहाँ पर आप theodolite कैसे लगाओगे, इस तरीके से लगाओगे, क्योंकि आप तो एकदम normal to the earth surface ही आप अपना इंस्ट्रूमेंट ही स्टाफ रखेंगे। तो अब अगर यहाँ से आप लाइन लेते हो तो लाइन कौन सी आएगी, कुछ ऐसी लाइन आ जाएगी। तो क्या ये एक्चुअल डिस्टेंस दे पाएगी आपकी, क्या ये एक्चुअल डिस्टेंस दे पाएगी? नहीं। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, उसके लिए आपको अर्थ सरफेस जो ये जो जो कर्वेचर है, ये वाला कर्वेचर आपको कंसिडर करना पड़ेगा इस तरीके से। इसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, ये वाला जो कर्वेचर है ये आपको कंसिडर करना पड़ेगा। और ये कर्वेचर आपको कंसिडर क्यों करना पड़ रहा है ए डैश बी डैश के लिए, क्योंकि ए डैश बी डैश आपके से काफ़ी ज़्यादा दूर डिस्टेंस पर है। ठीक है, एक चीज़ तो ये हो गई। दूसरी चीज़, जब आपने स्मॉल एरिया में सर्वे किया तो आपने बी से एक परपेंडिकुलर लाइन ली प्लम्बोब के थ्रू और एक ए से परपेंडिकुलर लाइन ली। तो आपने देखा कि स्मॉल एरिया का जब अपन सर्वे कर रहे हैं तो जो परपेंडिकुलर लाइन लेते हैं, ये दोनों लाइन क्या हो गई आपकी, पैरेलल हो गई। आपने इसको क्या कहा कि ये जो लाइन हो गई आपकी पैरेलल हो गई, ये दोनों लाइन कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेगी। पर जब आपने लार्ज एरिया के लिए सर्वे जब आप कर रहे हो जिसमें आप कर्वेचर ऑफ अर्थ कंसीडर कर रहे हो, क्योंकि आप कर्वेचर ऑफ अर्थ अगर कंसीडर नहीं करोगे, ये वाला कर्वेचर ऑफ अर्थ अगर आप कंसीडर नहीं करोगे तो क्या होगा, तो आप कभी डिस्टेंस ले ही नहीं पाओगे। तो आप कभी ए से बी की डिस्टेंस ले पाओगे, वो आप कब ले पा रहे हो, जब आप ये वाला कर्वेचर ऑफ अर्थ कंसीडर कर रहे हो, ये इस तरीके से। ठीक है, तो अगर अब आपने बी से एक परपेंडिकुलर लाइन ऐसी दी और ए से एक परपेंडिकुलर लाइन ऐसी दी, तो ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेगी and that will be centre. तो आपने देखा कि जब आपने स्मॉल एरिया के लिए सर्वे किया तो जो लाइन थी, एक तो वो लाइन थी आपकी स्ट्रेट लाइन, उसके अलावा आपने जब परपेंडिकुलर लाइन गिराई नीचे की तरफ, बी से गिराई और ए से गिराई, तो वो जो स्मॉल एरिया का सर्वे है जहाँ वो आपने कर्वेचर ऑफ अर्थ कंसीडर ही नहीं किया, क्योंकि आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ी, आपको सीधी सी यहाँ से लाइन मिल रही है, आपको यहाँ से जो है सीधी लाइन मिल रही है इधर की तरफ, तो यहाँ आपको ज़रूरत नहीं पड़ी, ज़रूरत नहीं पड़ी तो वो जो लाइन आई थी वो स्ट्रेट लाइन आई थी, ठीक है, वो कर्व्ड लाइन नहीं थी। पर आपने जब ए डैश से बी डैश के लिए जब सर्वे किया तो वैसे तो अगर आप काउंट करते तो वो इस तरीके से आती, इस तरीके से मेजरमेंट होता, पर वो पॉसिबल ही नहीं, ऐसा मेजरमेंट हो ही नहीं सकता। तो आपने क्या किया, एक परपेंडिकुलर लाइन गिराई जिसमें आपने अर्थ सरफेस को कंसिडर किया ए डैश से बी डैश तक जाने के लिए, और इनकी जो परपेंडिकुलर लाइन है वो भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही है। समझ आ गया? तो इसका मतलब आपने यहाँ पर अर्थ सरफेस कंसिडर किया। तो कितने एरिया में, यहाँ पर एरिया छोटा है, इसका मतलब यहाँ पर जो एरिया है ए से बी वाला that is less than 190.5 kilometre square.
ठीक है। और जो ए डैश से बी डैश वाला एरिया था वो that was greater than 195.5 kilometre square. तो इसका मतलब ये हुआ कि अपन ने प्लेन Surveying करी, प्लेन Surveying हो गया आपका स्मॉल एरिया के लिए। अब आप खुद डिफरेंस समझ जाओगे, अब आपको याद कुछ भी नहीं करना, अब आपको खुद को डिफरेंस समझ आ जाएगा इस चीज़ से कि प्लेन Surveying में तो क्या होता है, in plane surveying we neglect the effect of curvature and plotted measurements are projected on the horizontal plane. आपने हॉरिजॉन्टल प्लेन पे कर लिया। पर geodetic surveying is done for large area in which effect of curvature of the earth surface is considered. Okay done. इसका जो है 95.5 किलोमीटर स्क्वायर से कम होता है एरिया तो आपका प्लेन Surveying हो गया, और ज़्यादा हुआ एरिया तो जियोडेटिंग हो गया। It is done for the local surveys. पर जो ये वाला जो सर्वे होता है जियोडेटिक Surveying, इसमें आपको सर्वे ऑफ इंडिया से कंट्रोल पॉइंट लेने पड़ते हैं। जैसा आपने अगर कभी कोई गवर्नमेंट प्रोजेक्ट किया होगा, कंट्रोल पॉइंट लेने पड़ते हैं। सर्वे ऑफ इंडिया आपको बेंचमार्क देता है, और ये जो कंट्रोल पॉइंट और बेंचमार्क होते हैं खुद सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा मेजरमेंट किए होते हैं और फिक्स किए हुए होते हैं। ये basically these control points and benchmark work as a reference point for your whole project, ठीक है। और यही रिलायबल होते हैं, यही इंडिया में तो यही रिलायबल है। इंडिया में सर्वे ऑफ इंडिया से ऊपर कोई नहीं है सर्वे के लिए। इसका की ऑफिस कहाँ है? देहरादून में, ठीक है। तो it is done by Survey of India to establish control points which serves the purpose of reference point for local surveys. अब इसमें आपने प्लेन ट्रिग्नोमेट्री लगाई, पर इसमें आपका क्या हुआ, स्पेरिकल ट्रिग्नोमेट्री। स्पेरिकल ट्रिग्नोमेट्री अपन पढ़ चुके हैं पहले। स्पेरिकल ट्रिग्नोमेट्री क्या हो गई, इस तरीके से जो आ, ठीक है, जिसका एंगल के अपन ने रेंज देखी थी that is 180 degree to 540 degree, और जो साइड्स का जो सम होता है वो होना चाहिए 0 टू 360 डिग्री, ठीक है। ये हुआ आपका प्लेन और जियोडेटिक Surveying में। इसमें से क्वेश्चन आपके बनता ही बनता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब आप आ जाओ क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन पर्पस, ठीक है। क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन पर्पस में क्या है कि आपका टोपोग्राफिकल सर्वे होता है, enginering सर्वे होगा। टोपोग्राफिकल सर्वे मैं आपको बता ही चुका पहले कि मान लो आपकी कुछ इस तरीके की लैंड है यहाँ से, तो ये आपका 100 मीटर का लेवल हो गया, ये आपका 105 का हो गया, ये आपको इससे और डाउन हो गया तो ये आपका 95 मीटर का हो गया। तो आपने देखा कि यार इस लैंड की टोपोग्राफी तो बड़ी अनड्यूलेटेड है। ये अनड्यूलेटेड मतलब आप समझ गए कि बड़े ही उतार चढ़ाव है। तो कई बार नहीं, आप नहीं बोलते कि यार ये ऐसे कैसे इतने ज़्यादा ऐसे इस तरीके जिग-जैग तरीके की लैंड आ रही है, इस तरीके से, इस तरीके, इस तरीके से अगर लैंड हो जाएगी तो, तो वो क्या हो जाएगी, वो आपकी अनड्यूलेटेड हो जाएगी। तो इसका मतलब जो उसकी टोपोग्राफिक सर्वे है, तो उसमें टोपोग्राफिक सर्वे में आपने क्या रिप्रेजेंट किया कि इसकी टोपोग्राफी कैसे है, इसके लेवल्स कैसे हैं, ठीक है। टोपोग्राफी सर्वे के एक बार पढ़ लेते हैं अपन इसके बारे में क्या लिखा है इसमें कि these surveys are used to obtain maps which show the detail of maps and man made features on the earth surface including elevation. Elevation तो इंक्लूड करेगा ही करेगा ये, इसके साथ साथ मान लो ये एक लैंड है, ठीक है, तो इससे मान लो पचास मीटर पे कोई रेलवे लाइन जा रही है, ठीक है, नहीं मान लो यहाँ पर इलेक्ट्रिक पोल है, यहाँ पर कोई स्कूल है, यहाँ पर कोई रेलवे लाइन जा रही है एक इस तरीके से, ठीक है, तो कितनी डिस्टेंस पर यहाँ पर आपका इलेक्ट्रिक पोल हो गया, ठीक है, यहाँ पर कितनी दूर पर आपका ट्री है, बड़ा ट्री जैसे कुछ होता है जैसे, ठीक है, जिसकी की गर्थ की भी कुछ होती है कि उससे ज़्यादा गर्थ होनी चाहिए, तो ये आपको ट्री कैलकुलेट करना है। ये सब चीज़ें आपके जब आप आपकी प्रोफेशनल लाइफ में जाएंगे तब ये सब चीज़ें आपके काम में आएगी, ठीक है। तो आपका ट्री कैसा हुआ, आपका इलेक्ट्रिक पोल कितने डिस्टेंस पर, रेलवे कितने डिस्टेंस पर, आपका स्कूल कितने डिस्टेंस पर है। अगर विद इन, उसमें भी क्या कहा जाता है कि आपको विद इन 500 मीटर या 400 मीटर, 3, जो भी आप जिस भी क्लाइंट का प्रोजेक्ट कर रहे हो, ये basically client to client vary करेगा। ये किस पर वेरी करेगा, क्लाइंट टू क्लाइंट वेरी करेगा कि आपको कितने मीटर तक कवर करना है, ठीक है। तो टोपोग्राफिक सर्वे में काम की बात क्या है, टोपोग्राफिक सर्वे में आपको एलिवेशन के साथ साथ मैन मेड फीचर्स भी लेने होते हैं, ठीक है। इसका जो स्केल होता है वो होता है one ratio to twenty five hundred to one ratio to ten lakhs, ठीक है। नो नीड टू रिमेंबर, इसको आपको याद करने की जरूरत नहीं है, ये जस्ट एक सिंपल एक आपको अंदाजे के लिए बताया कि टोपोग्राफिक सर्वे का इतना स्केल हो सकता है, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है, जैसे माउंटेन्स हो गया, वाटर बॉडीज हो गई, रिवर्स हो गई, वैलीज हो गई, ठीक है, ये हो गया आपका टोपोग्राफिक सर्वे। enginering सर्वे में क्या होगा कि these are survey, these are survey used for engineering works like railway, highway, bridge etcetera, ठीक है। हाईवे, अब जो बिल्डिंग का रेशियो होता है, अगर आप बिल्डिंग का कुछ सर्वे कर रहे हैं तो उसका रेशियो ऐसा डिनोट कर दिया कि वन रेशियो टू फिफ्टी से one ratio two hundred. Bridge और अदर civil engineering वर्क है तो उसका जो मैप बनेगा, उसका जो रेशियो होगा वो क्या होगा, one ratio to five hundred to one ratio to twenty five hundred. इसी तरीके से कोई हाईवे, अगर आप, अगर आप हाईवे का प्रोजेक्ट कर रहे हो तो उसके लिए रेशियो होता है मैप का one ratio to twelve fifty two one ratio to fifty thousand. ये रेशियो आपको इतना बहुत ज़्यादा याद करने की जरूरत नहीं है, एक आधा कुछ क्वेश्चन में आएगा तो मैं आपको वैसे करवा दूँगा, ठीक है। तो enginering सर्वे क्या हुआ कि आप रेलवे के लिए सर्वे कर रहे हैं, हाईवे का सर्वे कर रहे हैं, ब्रिज का सर्वे। कई बार आप देखते होंगे आप रोड पे चल रहे हैं रास्ते में तो लोग ऑटो लेवल लेकर के या टी एस लेकर के, theodolite या टोटल लेकर खड़े रहते हैं, तो वो बेसिकली सर्वे करते रहते हैं कि कितनी उसकी किस तरीके की टोपोग्राफी, आसपास मैन मेड फीचर्स क्या है, ठीक है। इसमें जो प्रोफेशनल सर्वे होते हैं, enginering के सर्वे, जो आप लोग करवाओगे या करोगे जब आप लोग JE बन जाओगे, तो कई बार क्या होता है कि JE को भी सर्वे करना होता है। JE खुद ऑटो लेवल लेकर के जाता है, किसी हेल्पर को साथ लेकर के जाता है, बोले आ ये रोड नाप करके आते हैं पाँच किलोमीटर की, तो वहाँ पाँच पाँच दस दस किलोमीटर आप पैदल चल रहे हो। ये this is part of JE। आप लोग बड़े साहब भले साहब बन जाओगे पर आपको ये काम भी करना पड़ेगा, तो इसलिए सर्वे इंपॉर्टेंट है।
फिर आता है कैडेस्ट्रल Survey. कैडेस्ट्रल Survey में कुछ नहीं है कि मान लो ये एक बिल्डिंग है, बिल्डिंग नहीं ये कॉलोनी है, ठीक है, ये कॉलोनी हो गई एक। उसमें क्या किया आपने, ठीक है, ये हो गई आपकी कॉलोनी, ठीक है। अब क्या किया इसमें आपने कि कैडेस्ट्रल Survey अब आपको करना है, ठीक है। तो उसमें क्या हुआ, एक घर तो ये हो गया, एक घर ये हो गया, एक घर ये हो गया, ठीक है। इस तरीके से कई सारे घर हैं, ठीक है। आपको देखना है भाई ये कौन सा घर है, ये शर्मा जी का घर है, अच्छा भाई ये शर्मा जी का घर हो गया। ये किसका घर है भाई, ये वर्मा जी का घर है, ठीक है भाई ये वर्मा जी का घर हो गया। ये घर किसका हो गया, ये घर है वशिष्ठ जी का, तो इसको वशिष्ठ जी का घर कर दिया। ये घर है अग्रवाल जी का, तो इसको अग्रवाल जी का घर कर दिया। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ कि आप इसमें प्रॉपर्टी Survey कर रहे हो। प्रॉपर्टी Survey को ही कैडेस्ट्रल Survey कहा जाता है कि आप जो है हर एक प्रॉपर्टी का, हर एक एक प्रॉपर्टी हो गई शर्मा जी की, ये वर्मा जी की हो गई, ये वशिष्ठ जी की हो गई, अग्रवाल जी की हो गई, तो आप हर एक प्रॉपर्टी को एक अपनी बाउंड्री डिफाइन कर रहे हो, ठीक है। जैसे आजकल अभी ट्रेंड में बहुत चल रहा था रीसर्वे वगैरह और ये सब, रीसर्वे में ही एक पार्ट होता है आपका कैडेस्ट्रल Survey. जब आपको क्या होता है इसमें मैं अब आपको थोड़ा सा जो चीज़ें Practical है वो मैं आपको बता देता हूँ कि आपको क्या करना पड़ता है। मान लो एक पूरा गाँव है, गाँव का आपको Survey करना है, उसमें प्रॉपर्टी Survey करना है, कैडेस्ट्रल Survey. आप जाते हो टोटल स्टेशन लेकर के भाई, आपने एक एक घर का Survey किया और वहाँ से अपने, उससे पहले क्या होता है कि आपने ऑलरेडी वहाँ का जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है जो आपसे ये काम करवा रहा है, ठीक है, उससे आप ऑलरेडी मैप ले चुके होते हो, ठीक है, उससे ऑलरेडी आप मैप ले चुके हो, खसरा मैप या रेवेन्यू मैप वगैरह ले चुके होते हो ओवरऑल। और आप उस मैप को पहले आपने पढ़ लिया, देख लिया मैप में भाई यही है, क्योंकि वो जो मैप होता है वो बहुत पुराना मैप होता है, पचास साल पुराना मैप होता है, चालीस साल पुराना मैप होता है। अब भाई चालीस साल में कुछ ना कुछ तो घर बने ही बने होंगे। हो सकता है शर्मा जी ने अपनी ज़मीन बढ़ा ली होगी आगे, हो सकता है वर्मा जी ने अपनी ज़मीन चार इंच और बढ़ा ली। तो उन ओनर्स को, घर के ओनर्स को एक्चुअल उनका एरिया, एक्चुअल उनके घर का एरिया देने के लिए बेसिकली ये Survey किया जाता है। तो उसमें क्या होता है, वो जो मैप आप गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से लेते हो उस मैप को आप साइट पे पहले वेरीफाई करते हो, फिर आप देखते हो नहीं नहीं ये लाइन तो ऐसे नहीं ऐसे खिसक रही है, ये लाइन ऐसे नहीं ऐसे खिसक रही है, इस लाइन को ऐसे नहीं थोड़ा सा ऐसे लेना है, ये शर्मा जी का घर थोड़ा इतना बढ़ रहा है, वर्मा जी का घर इतना कम हो रहा है। समझ आ रही है चीज़?
तो आप बेसिकली बाउंड्रीज डिफाइन करते हो। बाउंड्रीज डिफाइन करने को आपने क्या कह दिया, दैट इज कैडेस्ट्रल सर्वे। उसी को आपने प्रॉपर्टी सर्वे कह दिया, ठीक है। तो उसका जो स्केल होता है वो क्या होता है, one is to one thousand to that is one is to five thousand, ठीक है। इसके बाद आप आ जाओ हाइड्रोग्राफिक सर्वे, आपको नाम से पता लगा हाइड्रोग्राफिक मतलब पानी का सर्वे हो गया कि these are surveys done near the water body. उसको आपने क्या कह दिया कि ये तो भाई वाटर बॉडी का सर्वे हो गया। फिर आप आ जाओ एस्ट्रोनॉमिकल सर्वे। एस्ट्रोनॉमिकल सर्वे में क्या हो गया, with the help of this survey we can determine latitude, longitude, local mean time at any place on the earth surface. आप एस्ट्रोनॉमिकल सर्वे में जैसे स्पेस वगैरह का सर्वे, स्पेस वगैरह में जैसा आप नहीं बोलते कि सैटेलाइट के थ्रू जो सर्वे होता है कि भाई इसरो ने सैटेलाइट छोड़ा है, कम्युनिकेशन सैटेलाइट हो गया, कोई और तरीके का सैटेलाइट हो गया, so that is also one kind of survey. That is that it does not belong to civil, पर आपको पता रहना चाहिए, इसलिए मैंने इसमें डाला है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हो गई। फिर हो गया जियोलॉजिकल सर्वे में क्या हो गया आपका, it is done to determine determine information about various state of earth surface. मतलब आपकी मान लो इस तरीके से ये कोई ये है, ठीक है, एरिया है आपका, एक एरिया ए, ए अलग है, एक आपका बी एरिया है, एक आपका सी एरिया हो गया, एक आपका डी एरिया हो गया, एक ई एरिया हो गया। तो ऐसा तो होगा नहीं भाई ए बी सी डी सबकी सोइल सेम होगी, सबकी सोइल अलग अलग होगी। हो सकता है ए में भी दो तरीके की हो जाए या तीन तरीके की हो जाए, A one A two A three. तो बेसिकली जो सोइल से रिलेटेड जो सर्वे होता है, स्ट्रेटा मतलब सोइल, तो सोइल से रिलेटेड जो सर्वे होता है वो आपका कहलाता है जियोलॉजिकल सर्वे, ठीक है। जहाँ आप कई बार करते हो एसपीटी, स्टैंडर्ड पेनिट्रेशन टेस्ट, कई ज, किसी जगह मान लो अगर आपके से फॉर एग्जांपल मान लो आपकी कहीं कैनाल बन रही है, ये आपकी कैनाल बन रही है इधर, अब इधर आपके आपके कोई हेड रेगुलेटर, ठीक है, कोई मेजर ब्रिज आ गया, माइनर ब्रिज आ गया, कुछ भी आ गया, तो आपको यहाँ पर क्या करनी पड़ेगी, एसपीटी करनी पड़ेगी कि सोइल की बियरिंग कैपेसिटी इतनी हैवी क्या कि इस स्ट्रक्चर का वेट झेल लेगी, क्योंकि उसकी जो फाउंडेशन है वो डेप्थ में जाएगी। तो ये जो सर्वे होता है आपका बेसिकली सोइल से रिलेटेड, वो आ गया, हो गया आपका जियोलॉजिकल सर्वे, ठीक है। अब आ गया based on instrument. Based on instrument में क्या एक हो गया आपका चैन Surveying. चैन Surveying में क्या होता है कि it is the simplest type of surveying in which only linear measurements are done with the help of chain and tape and no angular measurements are done. कि आप चैन की हेल्प से जो सर्वे कर रहे हो वो आपका चैन Surveying हो गया, कि जिसमें आप सिर्फ ओनली लीनियर मेजरमेंट ही कर सकते हो, ठीक है। फिर हो गया आपका एक कंपास Surveying. कंपास Surveying में क्या होता है कि it is the branch of surveying in which horizontal planes and direction of linear lines are measured with the compass and length of lines are measured with the chain and tape. इसमें क्या हुआ, ये Surveying की वो ब्रांच है जिसमें आप हॉरिजॉन्टल एंगल्स मेजर करते हो, ठीक है। देखो चैन Surveying एक लीनियर मेजरमेंट के काम में आता है, मतलब आपका कोई छोटी सी लेंथ है, मान लो 200-300 मीटर, तो आपकी जो 30 मीटर की चैन होती है, जो कि आपकी 30 मीटर की चैन होती है, उस चैन से आप अपनी चैन डाल डाल के आपने आपकी लेंथ मेजर कर ली। तो पर कंपास Surveying आपको हो गया एंगल मेजरमेंट के काम में आ गया, ठीक है। और direction of lines are measured with the compass और length of line are measured with the chain on chain and tape. Length तो आपने चैन और टेप से मान, मेजर कर ली और डायरेक्शन आपने कंपास से मेजर कर लिया, तो वो आपको हो गया कंपास Surveying. तीसरा आ गया आपका theodolite Surveying. Theodolite Surveying में क्या है, in this surveying horizontal and vertical angles are measured with the theodolite and distances are measured with the chain on tape. अब देखो डिफरेंस देखना, डिफरेंस क्या हुआ, सबसे पहले चैन Surveying आया, इसमें ओनली लीनियर चीज आई, ठीक है। इसके बाद कंपास Surveying में आपका लीनियर प्लस हॉरिजॉन्टल एंगल आया, पर theodolite Survey में क्या आ गया आपका, linear plus horizontal angle plus vertical angle आ गया। तो ये एक जस्ट एक, एक आपका डिस्क्रिप्शन, एक छोटा सा ब्रीफ है कि बेस्ड ऑन इंस्ट्रूमेंट क्या क्या हो सकता है। चैन से भी आप करते हो, कंपास से भी करते हो, theodolite से भी करते हो, और आजकल इन सबका एडवांस वर्जन आ गया क्या आपका टोटल स्टेशन। अब नेक्स्ट आता है आपका लेवलिंग। लेवलिंग में क्या हुआ कि in this type of survey elevation by level, ये हो गया आपका ऑटो लेवल, ठीक है। तो in this, in this type of survey elevation of various points are measured with the help of levelling instrument and vertical staff. ये आपने यहाँ से आपने देख लिया कहाँ कौन से लेवल पर क्या लेवल है उसका, स्टाफ में आपने देख लिया और आपने उसका लेवल लिख दिया, ये आपका लेवलिंग Survey हो गया। प्लेन टेबल Survey बेसिकली जो प्लेन टेबल की हेल्प से किया जाता है, जिसमें आप क्या काम में लेते हो, एलिडेड काम में लेते हो, ठीक है। टैक्योमेट्रिक Survey जो आप टैक्योमीटर के हेल्प से करते हो, in this surveying horizontal and vertical distances, horizontal and vertical distances are measured with the instrument called tachometer survey. तो आपको नाम से पता लग रहा है टैक्योमेट्रिक में आप टैक्योमीटर यूज कर सकते हो। प्लेन टेबल में आप प्लेन टेबल यूज करते हो कि in plane table survey plan और map is produced by determining directions of various point and taking linear measurements with the chain और टेप, जो आपने आपके enginering में किया भी होगा। प्लेन टेबल के आपने एक टेबल रख दी वहाँ पे एलिडेड की हेल्प से कि कितने डिस्टेंस पर क्या क्या चीज़ें स्थित है या एस्टेब्लिश्ड है, वो सब चीज़ें आप अपने एक मैप में डिनोट कर लेते हो शीट में, जो कि टेबल के ऊपर रखी होती है। लेवलिंग में आपने ऑटो लेवल से Survey कर लिया, समझ आ गई चीज़ें। फिर एक फोटोग्रामेट्रिक Survey हो गया कि Survey में क्या होता है, photographs are taken for an area which are inaccessible और line available is less and area to be surveyed is large. कुछ ऐसा एरिया कि जहाँ पर आप एक्सेसिबल नहीं कर सकते, जो आप एक्सेस ही नहीं कर सकते, तो उसको आप कैसे करोगे, उसको आपने फोटो ले ली और आपने Survey ले लिया कर लिया। अब आप बोलोगे भाई फोटो कैसे ले ली हमने, अब आप ये बताओ, मान लो आजकल शादियों में तो सब जा ही रहे होंगे, शादियों में सब जा रहे होंगे तो आप देखोगे कि शादियों में आजकल ड्रोन्स होते हैं। ड्रोन क्या करते हैं, एकदम ऊंचाई पर पहुँच जाते हैं, ग्राउंड से 500 मीटर ऊपर तक पहुँच जाते हैं और बहुत दूर तक भी जा सकते हैं, 500 मीटर और दूर भी जा सकते हैं, 500 मीटर हाइट पे भी जा सकते हैं। तो वो क्या करते हैं, ड्रोन बेसिकली फ़ोटोज़ ले लेते हैं। उन फोटोज़ से क्लियर हो जाता है कि कहाँ पर क्या है। मान लो कोई ये एरिया है और यहाँ पर बहुत ही डेंस फॉरेस्ट है, यहाँ पर क्या है आपका, बहुत ही डेंस फॉरेस्ट है। डेंस फॉरेस्ट हो गया तो आप तो जा नहीं सकते क्योंकि यहाँ तो कोई शेर वेर आ जाएगा, आपको खा जाएगा, शिकार हो जाएगा आपका। तो आप क्या करोगे भाई, आपने क्या किया कि भाई अपन तो ऐसा करते हैं, फ़ोटो ले लेते हैं और फ़ोटो चिपका देंगे सर्वे में और लिख देंगे भाई ये डेंस फॉरेस्ट है। और फोटोज़ में अगर कुछ और भी मिलेगा आपको, मान लो हो सकता है कि अंदर की तरफ कुछ और मिले, हो सकता है अंदर की तरफ कोई कुआँ हो, हो सकता है, तो वो आप उसमें फ़ोटोज़ में आ जाएगा। तो बेसिकली फ़ोटोज़ की तरफ से जो सर्वे होता है वो आपको फोटोग्रामेट्रिक सर्वे हो गया, इतना ज़्यादा कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अब आता है सबसे इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल ऑफ Surveying, जो कि पूछा ही पूछा जाता है किसी भी तरह का कोई भी क्वेश्चन। प्रिंसिपल ऑफ Surveying क्या हुआ कि फर्स्ट जो इसका प्रिंसिपल हुआ वो हुआ working from whole to part. ठीक है, फर्स्ट जो इसका प्रिंसिपल हुआ वो हुआ working from whole to part, और सेकंड हुआ locating a point at least by two measurements. ठीक है, तो आज के वीडियो अपन यही ख़त्म करते हैं सबसे पहले तो, और नेक्स्ट लेक्चर में अपन पढ़ेंगे प्रिंसिपल्स ऑफ Surveying. ठीक है, और इसके साथ साथ अपन आगे की और भी चीज़ पढ़ेंगे। इसके साथ साथ अपन ने जो फर्स्ट चैप्टर अपना आई थिंक सेकंड लेक्चर में कंप्लीट हो जाएगा अपना फर्स्ट चैप्टर, क्योंकि बहुत चीज़ें बड़ी और आज तो क्या थोड़ा इंट्रोडक्शन था तो हर चीज़ मेरे को आपको डिटेल में बतानी थी, और नेक्स्ट वीडियो से अपन इसको कंटिन्यू करेंगे। So thank you so much for staying with us, और अगर आपको किसी भी तरह की कोई भी डाउट हो तो आप ज़रूर इसमें कमेंट करके बताएँ। ठीक है, और आप वीडियो को लाइक करना ना भूलें प्लीज़, और वीडियो को शेयर करना भी ना भूलें। ठीक है, और ये जो सीरीज़ अपनी चल रही है इसमें आप किसी भी तरह की कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हो, वो भले ही JE हो, AE हो, या आपका कोई, अ, UPPSC का एग्ज़ाम हो या कोई और एग्ज़ाम हो, उन सभी एग्ज़ाम्स में ये, उन सभी एग्ज़ाम्स को देखते हुए ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, so thank you so much for staying with us and stay tuned.